आखिर दूबई इतना अमीर बना कैसे दूबई के पास इतना पैसा आया कहा से और दूबई के सेक एसो आराम की जिन्दगी जीने के लिए इतना सारा पैसा लाते कहा से आज से 20 साल पहले दूबई के पास कुछ नहीं था तो सवाल तो ये उड़ता है कि पिछले 20 सालों में इतना सारा पेशा आया कहा से आप में से जादातर लोगों का जवाब यही होगा कि वहा तेल की खदाने है लेकिन आपको बता दे कि दूबई में जेनरेट होने वाला जितना भी पेशा है उसका मात्र 1% ही तेल की वज़े से आता है और बाकी 99% कहा से आता है जानेंगे आज की इस वीडियो में तो बने रहना वीडियो में इन तक दोस्तों जादा नहीं बस 20 से 22 साल पीछे चले तो दूबई के पास रेत के अलावा कुछ भी नहीं था लेकिन एक शक्स जिसने दूबई का पूरा नक्षा ही बदल दिया और वो इंसान है मोहमद बिन राशित अलमक्तोम ये एसे इंसान है जो बड़े दूर की सोचते हैं और इनकी इसी सोच ने आज दूबई को दूबई का तीसरे नंबर का टूरिस्ट डेस्टिनेशन प्लेस के साथ साथ गलोबल हब और गलोबल डेस्टिनेशन बना डाला तभी दूबई में जाके अपना एंपायर बिल्ड करने की सोचते हैं उसी के साथ दूबई एसी जगह बन गया जहां आपको सब कुछ टोप लेवल का देखने को मिलेगा फिर चाहे हो दुनिया का सबसे बड़ा मॉल दूबई मॉल हो या दुनिया की सबसे बड़ी बिल्डिंग बूर्ज खलीपा हो या दुनिया का एक लोता सेवन स्टार होटल बूर्ज अल अरब हो दुबई के शेक मॉहमद जब अमेरिका में डिजनी लेंड के पास गए ये बोलनी के लिए कि दुबई में सबसे बड़ा डिजनी लेंड बनना चाहिए तो उन्होंने मना कर दिया बोला कि दुनिया का सबसे बड़ा डिजनी लेंड हमारे यहा ही होगा उसी पर शेप मुहम्मद ने साब बोल दिया ठीक है आप मत बनाओ हम बनाएंगे दुबई लेंड जो सबसे बड़ा होगा जहाँ पर हर रोज दो लाख लोग आएंगे और वही जहां रेगिस्तान में ठीक से पेड़ पोदे नहीं उकते उसी जगह पर फूल उगा दिये और करोडों के घर मिलते हैं और इस आईलेंड का स्ट्रक्चर गोल नहीं है क्योंकि दुबई के शेख ये बात अच्छे से जानते हैं कि अगर वो गोल आईलेंड बनाते तो ज़्यादा घर बिल्ड नहीं कर पाते जिससे दुबई इतना पैसा नहीं कमा पाता इसी वज़र से इस आईलेंड का डिजाइन ऐसा रखा गया जहाँ पर जादा से जादा घर बना के ये बेच सके इसी के साथ दुबई के कानुन जानकर आपके होश उड़ जाएंगे दुबई में आप अपने गाड़ी गंदी नहीं रख सकते अगर आपकी गाड़ी गंदी है तो आपके अकाउंट से एटोमेटिक 200 धीरम कर जाएंगे अगर आपने ट्रैफिक रेल लाइट जम्प की तो भी आपके अकाउंट से एटोमेटिक 200 धीरम कर जाएंगे दुबई को आधी इंकम तो फाइन और पेनल्टी से होती है साथ ही यहाँ आने वाले टूरिस से आने वाला पैस इसी तरह दूबई पेसे कमाता है उम्मीदे आपको वीडियोच पसंद आए वोगी पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करना और इसी ही नोलेजबल वीडियोच आगे भी देखने के लिए हमारे चैनल को सस्क्राइब कर देना